हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं वीकली आयरन कॉन्डोर सेंसेक्स का। वेल, हम सबको मालूम है सेबी का नया रूल आ चुका है जिसकी वजह से निफ्टी एंड सेंसेक्स में बहुत ज्यादा वीकली ट्रेडिंग होने वाली है। एंड जो बाकी के इंडेक्स हैं Fin Nifty, mid cap Nifty, bank Nifty, Bankex, इन सब में आप वीकली अब ट्रेड नहीं कर पाएंगे। ऑल्दो आप इन सबको महीने के लास्ट वाले वीक में डेफिनेटली ट्रेड कर पाएंगे। अब इस वीडियो में मैं आपको आयरन कॉन्डोर की बहुत ही सिंपल सी स्ट्रैटेजी बताने वाला हूँ एडजस्टमेंट के साथ। इस पूरी वीडियो में मैं सबसे पहले आपको इसके रूल्स बता दूंगा, इसका लॉजिक बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको इसको एक एग्जांपल भी दिखा दूंगा ताकि आपको पूरा क्लियर कट समझ आ जाए कि कैसे इसको डिप्लॉय करना है एंड क्या क्या इसकी एडजस्टमेंट्स रहने वाली है। सबसे पहले देख लेते हैं इसके रूल्स। वेल, हमें ये सेंसेक्स में ट्रेड करनी है जहां पे आपको six out of the money का call and put option sell करना है and nine out of the money का call and put option buy करना है। जो भी नए ट्रेडर हैं बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा, अभी लाइव मैं आपको अभी डिप्लॉय करके दिखा दूंगा, आपको समझ आ जाएगा कि आयरन कॉन्डोर कैसे बनता है। इसमें एंट्री रहने वाली है 3:15 पीएम फ्राइडे को एंड एग्जिट रहेगी 3 पीएम नेक्स्ट फ्राइडे। हम सभी को मालूम है कि सेंसेक्स की जो वीकली एक्सपायरी है वो फ्राइडे को होती है। सो फ्राइडे को 3:15 पे मैं यहाँ पे नई एंट्री डालूंगा एंड अगले फ्राइडे 3 बजे मैं वो क्लोज कर दूंगा, ताकि यही स्ट्रेटजी रिपीटेटिव साइकिल पे चलती रहे एंड मुझे बीच में 15 मिनट का गैप मिल जाता है। अब यहाँ पे हम एडजस्टमेंट भी करने वाले हैं। एडजस्टमेंट बहुत ज्यादा सिंपल है, दो अलग अलग एडजस्टमेंट्स हम करेंगे। यही सेम एडजस्टमेंट की मैंने अलग अलग बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ। मैंने निफ्टी की आयरन कॉन्डोर की वीडियो ऑलरेडी बना दी है मंथली, प्लस मैंने वीकली की भी Nifty, bank Nifty, iron fly, iron condor सभी बना दी है। इस वीडियो में मैं आपको आयरन कॉन्डोर बताने वाला हूँ सेंसेक्स में, ठीक है। बस यही सिंपल से रूल्स हैं। अब इसको एक बार मैं आपको लाइव डिप्लॉय करके दिखा देता हूँ, आपको एकदम क्लियर कट समझ आ जाएगा। सो मैं आ गया हूँ Algo Test के प्लेटफॉर्म पे। गाइस अगर अभी तक आपने लॉगिन नहीं किया है, मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाके इसमें आप लॉगिन कर सकते हैं। अब इसके सिमुलेटर सेक्शन में चलते हैं एंड यहाँ पे मैं ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर का एग्जाम्पल लेने वाला हूँ। एंट्री टाइम मैं इसकी 3:15 ले लेता हूँ। गाइस 3:15 ऐसा कोई स्पेसिफिक टाइम नहीं है कि आपको यही टाइम लेना है, जो भी आपको कंफर्टेबल हो आप वो ले सकते हैं। अब यहाँ पे एक्सपायरी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर की हम नहीं ले रहे हैं, हम थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर की लेंगे, ठीक है। 25 अक्टूबर की एक्सपायरी है तो उसके अगली एक्सपायरी जो है थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर की जो नेक्स्ट एक्सपायरी है वो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। अब देखिए स्पॉट चल रहा है 79,400, तो 79,400 से 6 आउट ऑफ द मनी जाके पहले मैं सेल करूंगा। तो 1 2 3 4 5 6, तो 78,800 ये मैं सेल करूंगा एंड सा-, 7 8 9 ये मैं बाय कर लूंगा। यही सेम चीज हम कॉल ऑप्शन की तरफ भी करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ये मैं बाय कर लूं। तो स्क्रीन के लेफ्ट हैंड साइड पे आप ये ट्रेड देख सकते हैं एंड राइट हैंड साइड पे आप ये चार्ट देख सकते हैं। इसी को आयरन कॉन्डोर बोला जाता है। अब इसी को हम ट्रेड करने वाले हैं। इसमें दो सिंपल सी अलग-अलग सिचुएशन है। पहली सिचुएशन ये है कि अगर मार्केट पूरा हफ्ता इस ग्रीन टेंट के अंदर रह जाती है, हमें कुछ भी नहीं करना है, हमें अपना बस प्रॉफिट लेना है, अपनी ट्रेड क्लोज करनी है एंड अगले हफ्ते के लिए वापस से यही सेम ट्रेड प्लेस करनी है। पहली सिचुएशन ये हो गई। दूसरी सिचुएशन ये है कि अगर मार्केट ब्रेक इवन के बाहर जाती है ऊपर या नीचे की तरफ, देन वहां पे हमें एडजस्टमेंट करनी है।
ऊपर की तरफ का ब्रेक इवन है 80,162 एंड नीचे की तरफ का ब्रेक इवन है 78,638। अगर मार्केट ऊपर ही नीचे जाती है ब्रेक इवन के बाहर तो हम वहां पे एडजस्टमेंट करेंगे। एंड एडजस्टमेंट क्या है, बस आप दो मिनट वीडियो में रुकिए, वीडियो में आपको पूरा एकदम अच्छे से बता दूंगा। तो अब इसको मैं फॉरवर्ड टेस्ट करता हूं एंड लेट्स सी इसमें क्या होता है। Exactly eleven o'clock twenty eighth of October Monday का दिन। अब मार्केट हमारे ब्रेक इवन के बाहर आ चुकी है। देखिए हमारा ब्रेक इवन था 80,162 एंड अभी मार्केट 80,232 पे चल रही है। टोटल एम टू हमें यहाँ पे अभी करंटली 325 रुपीज का नेगेटिव चल रहा है। सो अब हम यहाँ पे एडजस्टमेंट करेंगे। वेल, एडजस्टमेंट बहुत ज्यादा सिंपल है, मैं बहुत सारी वीडियोस में बता चुका हूँ। सबसे पहले हम बाय वाली एडजस्टमेंट करेंगे। अब देखिए एट द मनी मार्केट अभी चल रही है 80,250। तो सबसे पहले सिंपल सी चीज है कि मार्केट ऊपर की तरफ के ब्रेक इवन के बाहर आई है, तो अब एट द मनी हम यहाँ पे सबसे पहले बाय कर लेंगे। 80,200 एट द मनी चल रहा है, मार्केट ऊपर की तरफ के ब्रेक इवन के बाहर आई है, तो कॉल ऑप्शन में हम पहले बाय करेंगे। तो ये देखिए फोर थर्टी वन रुपीज का ये मैं बाय कर लेता हूँ। एंड जो पुराना वाला कॉल ऑप्शन है जो मैंने 206 का बाय किया था वो अभी 378 का चल रहा है, 1700 का प्रॉफिट है, इसको मैं क्लोज कर दूंगा। अब उसके बाद जो नीचे की तरफ का ब्रेक इवन है 78,657, मतलब 78,700 का यहाँ पे पुट ऑप्शन मैं एक सेल भी कर दूंगा जो 78 रुपीज का है। अब इससे क्या हुआ है, ऊपर की तरफ का हमें कोई भी लॉस नहीं है, सिर्फ एक सौ तेईस रुपए का लॉस है। तो ऊपर की तरफ ब्रेक इवन पे ही हम क्लोज करेंगे एंड नीचे की तरफ मेरे पास अभी भी 1.7% का रूम है। अब ये इसमें अच्छी बात यह है कि 1.7% आपको ये एक हफ्ते का मिल रहा है एंड अगर आपको इतना मिलता है it is like really good to go, because एक हफ्ते का ये अच्छा खासा परसेंटेज कंसीडर किया जाता है। सो, अब यहाँ पे अगर मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाती चली जाएगी हमें कोई भी दिक्कत नहीं है, बिकॉज हम एकदम ब्रेक इवन में क्लोज करने वाले हैं। अगर मार्केट स्लाइटली रिवर्सल होती है तो यहाँ पे मेरे पास दो परसेंटेज की रेंज है एंड अगर मार्केट दो परसेंटेज तक फॉल भी कर जाती है मुझे कोई भी टेंशन नहीं है, मुझे 1.75% का प्रॉफिट होगा। बस एक ही यहाँ पे दिक्कत है कि अगर मार्केट बहुत ज्यादा बड़ा गैप अप गैप डाउन हो जाएगी एंड मेरे लॉस वाले सेक्शन में आएगी तो मुझे यहाँ पे लॉस हो सकता है। बट यही है कि ना ऐसा हर बार नहीं होगा, हर हफ्ते ऐसा नहीं होगा कि बहुत ज्यादा बड़ा major gap up gap down हो रहा है। बट मैं आपको ऐसा नहीं कह रहा हूं कि ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, वेल यस डेफिनेटली हो सकता है, लेकिन वो सिर्फ कभी कभार होगा एंड जब भी होगा उसके लिए हम मेंटली रेडी हैं एंड उतना लॉस लेने के लिए हम तैयार हैं, बिकॉज बाकी के जो पूरे साल के हफ्ते हैं उसमें हम अच्छा खासा पैसा इसमें जनरेट करने ही वाले हैं। तो अब यहाँ पे अगर मार्केट कंटिन्यूसली फॉल करती जाती है एंड जो हमारा ब्रेक इवन है 78,656, अगर उसके जैसे ही नीचे क्लोज होगी हम वहां पे अपनी ट्रेड क्लोज भी कर देंगे। बस यही सिंपल सी एडजस्टमेंट है और आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। Well iron fly and iron condor की जो एडजस्टमेंट्स हैं, एडजस्टमेंट सेम है लेकिन उसको ट्रीट करने का अलग-अलग तरीका है। बिकॉज आयरन फ्लाई अगर आपको याद होगा मैंने आपको यही सेम एडजस्टमेंट के साथ बताया था कि अगर रिवर्सल में ग्रीन टेंट के टॉप पे आती है मार्केट, देन जो एक्स्ट्रा हमने कॉल या पुट ऑप्शन सेल किया उसको आप क्लोज कर सकते हैं। लेकिन आयरन कॉन्डोर में हम ऐसा नहीं करेंगे, हम इसको पूरा एंड तक होल्ड करके चलेंगे। एंड अगर मार्केट हमारे लॉस वाले सेक्शन में कभी भी आएगी तो हम यहाँ पे अपनी सारी की सारी ट्रेड क्लोज कर देंगे, हम इसमें और ज्यादा एडजस्टमेंट नहीं करेंगे। आपको ये बात समझनी पड़ेगी, आयरन फ्लाई आयरन कॉन्डोर में हजारों तरीके के अलग-अलग आप कॉम्बिनेशंस कर सकते हैं। मैं बस आपको अलग-अलग कॉम्बिनेशंस बना के दिखा रहा हूँ।
उसके बाद ये आपका काम है कि आपको ये खुद देखना है कि आपकी साइकोलॉजी एंड माइंडसेट के हिसाब से कौन सा ऐसा कॉम्बिनेशन है जो आपको फिट बैठ रहा है, देन उसको फिर आप कंटिन्यूसली बैक टेस्ट करके देखिए एंड अगर आपको रिजल्ट अच्छा आएगा देन उसको आप लाइव मार्केट में ट्रेड करना शुरू कर सकते हैं। ठीक है, अब इसको मैं वापस फॉरवर्ड टेस्ट करता हूँ एंड इसमें अब हम देखेंगे अगर मार्केट इतना रिवर्स हो गई कि हमारे वो लॉस वाले सेक्शन में आने लग गई, जैसे ही वो आएगी हम अपनी ट्रेड क्लोज भी कर देंगे। अब इसको फॉरवर्ड टेस्ट करते हैं एंड देखते हैं। Exactly three o'clock thirty first of October Thursday का दिन मार्केट एकदम हमारे ग्रीन टेंट में क्लोज हुई है एंड अब हम यहाँ पे अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे। हमें 1.7 परसेंटेज का प्रॉफिट हो रहा है। Well first of November Friday को हॉलीडे थी, इसलिए थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर की एक्सपायरी इसने ली है। बहुत ज्यादा सिंपल सी एडजस्टमेंट है, बस यही सिंपल एडजस्टमेंट आप बार बार एक बार करके देखिए, डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ आउटकम आएगा। अब गाइस इसमें एक और चीज ये है कि जब आप खुद कोई पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी को 4 से 5 साल लगातार इसको बैक टेस्ट करते जाते हैं, आपको ना जब आप बैक टेस्ट कर रहे होंगे, आप 3-4 घंटे लगातार बैठेंगे, आपको खुद बहुत सारे अलग-अलग आइडियाज आएंगे दिमाग में एंड उन आइडियाज से आप और ज्यादा बेटर स्ट्रैटेजी निकाल के आ सकते हैं जो आप लॉन्ग रन में भी फॉलो कर पाएंगे, बिकॉज वो पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी को आपने ही अपने अलग-अलग ट्वीक किए हैं। बस यही था इस स्ट्रैटेजी के बारे में। आई होप आपको ये स्ट्रैटेजी समझ आ गई हो। इसके बारे में कोई भी डाउट है आप बेझिझक मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I will be more than happy to answer all your queries. So यही था इस वीडियो के बारे में। Thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.